ये सफ़ेद रंग की चीज़ आपके अमरूद के पौधे और उनके फलों को हर सीज़न में बेहतर रखेगी। फलों में कीड़े नहीं पड़ेंगे और पौधे जो है बड़े बड़े साइज़ के अमरूद के फल देंगे। तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं ये सफ़ेद रंग की चीज़ क्या है और इसे यूज़ कैसे करेंगे। आप में से बहुत सारे लोगों ने हमारे पिछले वीडियोस पे कमेंट किया था कि हम गमले में लगे पौधों के लिए तो क्या टिप्स बताते रहते हैं, लेकिन जो बड़े पौधे होते हैं उनके लिए हम क्या करें। तो एक हमारा ये अमरूद का काफ़ी बड़ा पौधा है। तो आज की ये जो वीडियो है ये दोनों तरह के पौधों पे काम करेगी, अमरूद के गमले में लगे पौधे पर भी, और अगर आपके पास बड़ा पौधा है तो उस पौधे पर भी ये ट्रिक बिल्कुल 100% वर्क करेगी। लेकिन सबसे पहले आज की वीडियो का विचार, और आज की वीडियो का विचार है दोस्तों कि हमें लोगों के अंदर सदैव अच्छाइयाँ देखनी चाहिए, क्योंकि हमारे विचार और हमारे देखने की जो सोच होती है ना, हमारे अंदर ही वही चीज़ डेवलप होती हैं। अगर हम लोगों में अच्छी चीज़ देखेंगे तो हम भी अच्छे बनेंगे, और अगर हम लोगों में बुराइयाँ देखेंगे तो हमारे अंदर भी बुराइयाँ पैदा होंगी। तो हमेशा अच्छे इंसान बनने की कोशिश कीजिए। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि ये जो प्रक्रिया है ये आप सितंबर के अंतिम सप्ताह से लेकर अक्टूबर के अंतिम सप्ताह तक कर पाएंगे, और आप अमरूद, अनार और आम तीनों तरह के पौधों पर यह प्रक्रिया कर सकते हैं। ज़मीन में लगे अमरूद के पौधे पर या गमले में आपको कहना यह है कि सबसे पहले पौधे के आसपास के एक से डेढ़ फीट की एरिया तक मिट्टी को अच्छे तरीके से साफ़ कर लेना है। जो भी घास खरपतवार निकल आया है उसे काट कर अलग फेंक दीजिए। अमरूद के जड़ों में से क्या होता है कि हर साल कुछ नए पौधे डेवलप होते हैं और हम लालच में कि नए पौधे बन जाएंगे, इन्हें निकालते नहीं हैं। जबकि ये पौधे करते क्या हैं कि आपके अमरूद के पौधे को बहुत जल्दी सुखा देते हैं, साथ ही साथ अमरूद के फलों का साइज़ भी जो है छोटा हो जाता है। तो आपको यहाँ इस तरह के जितने भी जड़ों में से जो पौधे निकले हैं उन्हें काट कर अलग फेंक देना है, लालच बिल्कुल नहीं रखना है। तो चलिए हम इन्हें साफ़ किए लेते हैं। इसके बाद गुड़ाई करेंगे, और गुड़ाई करने का कारण यह है कि अमरूद, अनार या आम के जड़ों के पास चींटियाँ, दीमक अपने जो है छेद बना लेते हैं। उन घरों को, उन छेदों को हम जो है ख़राब करेंगे, उन्हें नष्ट करेंगे। तो एक हल्की गुड़ाई करेंगे और अब इसे छोड़ देंगे हम एक दिन की हल्की फुल्की धूप और हवा लग जाने के लिए। और अब हम इस सफ़ेद सी चीज़ को आपको बताएंगे कि इसका कहना क्या है और ये है क्या। तो आप इससे परिचित होंगे। ये है चूना, और ये वही चूना है जिससे हम पुताई करते हैं घरों की। चूना चूना जो ऐड आपने सुना होगा कभी। तो ये जो चूना होता है ये कैल्शियम का बहुत अच्छा स्रोत है। इसके अलावा जैविक कीटनाशक पेस्टिसाइड बनाने के लिए इसका प्रयोग बड़े स्तर पे किया जाता है। आम, अनार, अमरूद और आलू की खेती में इसका जो है काफ़ी प्रयोग करते हैं किसान। तो आपको कहना यह है कि लगभग एक किलो चूना लेना है और उसे किसी मिट्टी के बर्तन में, मिट्टी का ये हमने गढ़ा लिया है, इसमें डालना है आपको। और लगभग इसमें तीन से चार गुना पानी, तीन लीटर या चार लीटर पानी जो है आप मिक्स कर देंगे और इसे आप छोड़ देंगे एक से दो दिन के लिए। देखिए, चूना और पानी मिलाने पर आपस में संक्रिया होती है और इसमें गैस निकलेंगी और हम इसे बुझाने के लिए छोड़ देंगे, यानी कि इसकी गर्मी ख़त्म करेंगे और दो दिन बाद ये तैयार हो जाएगा हमारे अमरूद के पौधे पे प्रयोग किए जाने के लिए। वो कैसे करेंगे हम आगे आपको बताते चलेंगे सब कुछ। सबसे पहले आप इसे ऐसे ही छोड़ दीजिए एक से दो दिन के लिए। इसी बीच दूसरे दिन हमने इससे पहले दिन अपने अमरूद की जो है गुड़ाई की थी और अब हम अपने अमरूद को जो है बूस्ट करेंगे, क्योंकि अब हमारे अमरूद के पौधे पे जो फल और फूल आने की तैयारी हो रही है। तो हमें कहना क्या है कि दो से तीन किलो जो है पुराना गोबर खाद लेना है। गोबर खाद ना मिले तो वर्मी कंपोस्ट ले सकते हैं, कंपोस्ट ले सकते हैं। और जो हमने अमरूद के पौधे की गुड़ाई की थी ना, वहाँ पर इस खाद को बिखेर देना है। देखिए, फूल जो आ रहे हैं ना, उन्हें ऑर्गेनिक अगर आप खाद देंगे तो आपका फूल गिरेगा नहीं। फूलों में परागण निषेचन की क्रिया बहुत तेज़ी से होगी, ज़्यादा होगी, यानी कि आपके पौधे पे ज़्यादा से ज़्यादा फल बनेगा। तो जैसे ही फूल आए वैसे ही आपको अपने सभी पौधों में जो है खाद दे देनी है, लेकिन ऑर्गेनिक खाद देनी है भैया। तो खाद देने के बाद थोड़ा सा हम इसे मिट्टी में मिला देंगे। अभी ये प्रक्रिया पूरी नहीं हुई है दोस्तों, अभी ये आधी प्रक्रिया है। वीडियो में आगे हम क्रम वाइज आपको ये प्रक्रिया बताते चलेंगे कि वो कैसे पूरा करना है आपको। तो फ़िलहाल ये खाद जो है हम मिट्टी में मिला देंगे और इसे फिर छोड़ देंगे ऐसे ही। इसी बीच हमारी वो सफ़ेद वाली चीज़ जब जो है दूसरे दिन तैयार हो जाएगी तो वो हम कैसे अप्लाई करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। आप एक से दो दिन बाद हम देखेंगे जो हमने चूना पानी में भिगो के रखा था वो इस तरीके से कुछ गल जाएगा और अब हम इसे फोड़ कर देखेंगे तो ये बिल्कुल मुलायम हो गया होगा। तो हम अपने हाथों से इसे अच्छे तरीके से मिक्स करके इसका एक पेस्ट बनाएंगे। और अगर आप इसे और बढ़िया बनाना चाहते हैं तो आप इसमें 20 ग्राम जो है नीला थोथा मिला देंगे तो वो और बेहतर हो जाएगा। अब देखिए, हमारा ये बुझा चूना क्या करेगा कि आपने देखा होगा कि आपके फलदार पौधों के आसपास अभी जो है बहुत सारी चींटियां हो गई होंगी और ये चींटियां बीमारियों को एक पौधे से दूसरे पौधे तक ले जाती हैं। इनका निदान करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो हम इस बुझे चूने की सहायता से अपने अमरूद के पौधे के तने को नीचे से लेकर ऊपर तक दो से तीन फीट की ऊंचाई तक अच्छे तरीके से पेंट कर देंगे। पेंट करने के कई फ़ायदे हैं। पहला फ़ायदा है कि चींटी, दीमक या अन्य जो कीड़े हैं वो आपके पौधे पे चढ़ नहीं पाएंगे, तो बीमारियों के जो कीटाणु हैं वो एक पौधे से दूसरे पौधे तक नहीं ले जा पाएंगे, एक ब्रांच से दूसरी ब्रांच तक नहीं ले पाए ले जा पाएंगे। तो आपके फूलों में जब बीमारियां नहीं पहुंचेंगी तो फूलों के बाद जो है फलों में भी नहीं पहुंचेंगी। और इस प्रक्रिया का प्रयोग किसान अपने बागों में हर साल करते हैं। खासकर आम और अमरूद के पौधे पर तो ये रामबाण उपाय है। आपको बस सावधानी ये रखनी है कि आप जो अपने अमरूद के पौधे का जो तना जो है पेंट कर रहे हैं, इसे अच्छे तरीके से कीजिए और सुबह शाम दो बार में कीजिए, जिससे अच्छे तरीके से आपके अमरूद का जो तना है वो अच्छे तरीके से पेंट हो जाए। और ये प्रक्रिया ऑर्गेनिक प्रक्रिया है। अगर हम इस प्रक्रिया को कर लेंगे तो हमारी दवा का खर्च भी जो है बहुत कम हो जाता है। अगर हम ये कर लेना तो फिर हमें अमरूद के पौधे पर दवा का छिड़काव करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये आधा पार्ट पूरा हो गया, अभी हमने अपने पेंट कर लिया है। लेकिन अब हम अपने फलों के साइज़ को बढ़ाने के लिए क्या करेंगे कि लगभग तीन से चार लीटर पानी लेंगे और 50 ग्राम वही बुझा चूना जो हमने अभी घोला था, उसी में से 50 ग्राम बुझा चूना लगभग चार लीटर पानी में मिक्स करके इस तरीके से घोल लेंगे अच्छे तरीके से। और ये जो मिश्रण है ये आपके अमरूद के फलों के लिए रामबाण बहुत ही बढ़िया फर्टिलाइज़र का काम करता है। इससे अमरूद के फलों में चमक आती है, साइज़ भी बड़ा हो जाता है। तो जो हमने खाद डाली थी ना, उसके चारों तरफ ये जो है हम मिश्रण डाल देंगे। और ये सिर्फ एक सीज़न में एक बार करना है, छः महीने में एक बार आपको करना है, बार बार ये प्रक्रिया आपको नहीं करनी पड़ेगी। तो ये दो काम अभी कर दीजिए, फिर देखिए पूरे सीज़न आपके यहाँ बहुत अच्छे अमरूद जो है आते रहेंगे।